हालो आज हम जानेंगे एक ऐसे शब्द के बारे में जो हार्ट की बिमारी के साथ बहुत कॉमनली इस्तमाल होता है लेकिन उसकी बारे में समझ उतनी ही कम है और ये शब्द है ECG ECG इसका फुल हो है E-C-G इसका फुल फॉर्म है electrocardiogram तो हमारे हार्ट में लगातार electric current का flow होता है ये electric current हमारे हार्ट की अरुदय की mass special को pump करने के लिए जोरूरी होता है दूसरे शब्दों में कहें तो हार्ट के बीटिंग के लिए या दिल की धड्कन के लिए ये electrical current बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ECG या electrocardiogram इस electrical 큰 kept paper पे लिये हुए record का नाम है तो अगर आपका heart में कोई बिमारी है तो ये जो electrical current का ज़ो record है जो paper पे लिया जाता है इसका भी construction जो की waves की रूप में होता है ये बदल जाता है या बिगड़ जाता है आपके डॉक्टर इस ECG को देखकर इसमें हुए नए बदलाव को देखकर इस बात का एक अंदाज लगा सकते हैं कि आपके हार्ट में कौन सी बिमारी हो सकती है तो ECG या Electrocardiogram ये आपके हार्ट के अंदर के Electrical Activity का पेपर पे लिया गया record है